अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फोर का जो टॉपिक नंबर टू करने जा रहे हैं आ, वो ये देखेंगे हम उसके अंदर कि जब हम बच्चों को बावाज़ बुलंद कहानियाँ सुनाते हैं पढ़ के, तो उसमें बच्चों की Text Comprehension कैसे डेवलप की जा सकती है और कैसे डेवलप होती है। आप डेफिनेटली जब हमारे पास छोटे बच्चे आते हैं किंडरगार्टन में या प्री स्कूल के अंदर, तो इंपॉर्टेंट चीज़ उनको आनी चाहिए ग्रेड वन में जाने से पहले या और प्रोसीडिंग एडवांस ग्रेड में जाने से पहले, प्री स्कूल के ही चाहे वो ग्रेड हो, कि उन्हें ये पता हो कि जो किताबें वो पढ़ने जा रहे हैं, वो जो ज़बान सीख रहे हैं, उस ज़बान के फंडामेंटल प्रिंसिपल्स क्या हैं, स्पेशली कौन से प्रिंसिपल जो प्रिंट में होते हैं। मिसाल के तौर पे आ, हमारे सामने एग्जाम्पल रखी गई है उर्दू की, कि उर्दू जब हम पढ़ने जाते हैं तो हम कैसे पढ़ते हैं, क्या वो राइट टू लेफ़्ट मूव करता है टेक्स्ट या लेफ़्ट टू राइट करता है। जब हम रीडिंग करने लगते हैं तो हम ऊपर से नीचे पढ़ते हैं या नीचे से ऊपर पढ़ते हैं। तो ये हमारे प्रिंट को पढ़ने के कुछ फंडामेंटल प्रिंसिपल्स हैं जो हम बच्चों को बावाज़ बुलंद क्लास में करके दिखाते हैं, पिन पॉइंट करके दिखाते हैं, उन्हें छोटे ग्रुप्स में लेके बैठते हैं और जब हम किताब पढ़ते हैं और उस पर उंगली फेर रहे होते हैं तो बच्चे समझ जाते हैं कि आप कहाँ से पढ़ना शुरू हुए और कहाँ तक जा रहे हैं और डायरेक्शन क्या है, आपको एक प्रिंट को पढ़ने के क्या प्रिंसिपल्स, सिंपल प्रिंसिपल्स जो हैं वो क्या हो सकते हैं। बच्चे जो हैं उनको ये समझना ज़रूरी होता है एडवांस रीडिंग पे जाने से या बेसिक रीडिंग स्किल्स जो हैं डेवलप करने से पहले पहले कि जो भी वर्ड्स वो उसके अंदर पढ़ रहे हैं डेफिनेटली वो वर्ड्स कुछ साउंड करते हैं और वो इसको हम कहते हैं कॉरेस्पॉन्डेंस टू स्पोकन स्किल्स या स्पोकन लैंग्वेज। जो वो वर्ड्स बोल रहे हैं या वो उस किताब के अंदर देख रहे हैं वो कैसे साउंड होगा, वो कैसे बोला जाएगा, वो क्या कॉन्सेप्ट है, ये चीज़ें बच्चों को हम बहुत ही छोटे लेवल पर रीड अलाउड में बताना शुरू कर देते हैं, सिखाना शुरू कर देते हैं। नतीजा क्या होता है, बच्चे कई दफ़ा वर्ड्स को रिकग्नाइज़ कर लेते हैं और उसको प्रॉपरली प्रोनाउंस कर लेते हैं। इंपॉर्टेंट चीज़ जो अगली है वो ये है कि बच्चों को ये भी पता चल जाता है कि लेटर्स कुछ और होते हैं, वर्ड्स कुछ और होते हैं, लेटर्स के साउंड होते हैं। जब हम साउंड को कंबाइन करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाते हैं, वर्ड्स आ जाते हैं। जब एडल्ट एज अ टीचर या आप एज अ पेरेंट्स या सिबलिंग बच्चों के सामने किताबों को खोलते हैं और कहानियों को पढ़ना शुरू करते हैं, तो जब उसके सामने आप पढ़ रहे होते हैं, आप प्रॉपरली डेमोस्ट्रेट कर रहे होते हैं कि मैं कहाँ से पढ़ रहा हूँ, कैसे पढ़ रहा हूँ। और डेमोस्ट्रेशन का एक तरीक़ेकार ये होता है कि अगर आपके पास ग्रुप है तो आपने जो कहानी की बड़ी सी किताब खोली है वो बच्चों के सामने फेस करें और अपनी उंगली फेरते जाएं जो आप पढ़ रहे हैं या उन्हें दिखाते जाएं। जहाँ आप फोकस करना चाहते हैं वहाँ पे आप उंगली रखें और बच्चों से उसके बारे में डिस्कस करें और बताएं कि ये क्या चीज़ है, और वहाँ से बच्चे जो हैं वो टेक्स्ट का फंक्शन समझ जाते हैं।
बच्चों जो हैं वो डायरेक्टली आपको देख रहे होते हैं, जब आप उंगली फेर रहे होते हैं तो वो भी बिल्कुल उसी तरीके से किताब को खोलते हैं, चाहे वो उन्हें पढ़ने आती हो या ना आती हो, वो प्रिटेंड कर सकते हैं फॉलो योर एक्शन कि आप कैसे कर रहे थे, तो वो भी ऐसे ही करना शुरू कर देते हैं। आ, बच्चों की one to one correspondence skill कैसे डेवलप होती हैं? जब आप कोई एक स्पेसिफिक वर्ड, टर्म, कॉन्सेप्ट या पिक्चर के ऊपर अपनी उंगली रखते हैं और बच्चों का फोकस अटेंशन वहाँ ले जाते हैं और वो आप बताते हैं कि ये क्या है और आप उस पर उनसे डिस्कशन करते हैं, तो डेफिनेटली बच्चे उस टर्म, कॉन्सेप्ट, वोकेबलरी को बहुत अच्छे तरीके से याद रखते हैं। जो इंडिपेंडेंट लर्नर होता है या रीडर होता है, इंडिपेंडेंट रीडर बनने के लिए ज़रूरी होता है कि हमें एक अंडरस्टैंडिंग, सोफिस्टिकेटेड अंडरस्टैंडिंग हो टेक्स्ट के बारे में कि इसके फंक्शंस क्या हैं, इसको किस तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। तो यही एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि बच्चों को भी एक्सेस दी जाए वैरायटी ऑफ बुक्स की, वैरायटी ऑफ जॉनर्स की, जिसको वो पढ़ें और पढ़ के उनकी multiple vocabulary across the curriculum develop हो। दूसरी, जब हम उनसे किताबें उनके सामने रीड अलाउड कर रहे होते हैं तो फंक्शन ऑफ लैंग्वेज और टेक्स्ट हम उनसे डिस्कस कर रहे होते हैं कि आखिर इसमें ऑथर आपसे क्या बात कर रहा है, क्या आपको वो कोई इन्फॉर्मेशन देना चाह रहा है, क्या क्या आपको कन्विंस करना चाह रहा है, क्या आपको एंटरटेन करना चाह रहा है। तो ये सारे फंक्शंस हैं कहानी के, टेक्स्ट के, मैसेज कन्वे करने के। हम डिफरेंट जॉनरा बच्चों के सामने लाते हैं, उससे हमें डिफरेंट वैरायटी ऑफ राइटिंग और मैसेजिंग जो है वो हम बच्चों को सिखाते हैं, पढ़ के सुनाते हैं और बच्चों का इंटरेस्ट उसमें डेवलप होता है। रीड अलाउड में आप बच्चों को वैरायटी ऑफ टेक्स्ट जो है इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं, वैरायटी ऑफ कॉन्टेक्स्ट और स्ट्रक्चर्स जो हैं वो इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। मिसाल के तौर पे आपके सामने यहाँ मौजूद है फोर्स के बारे में, तो मुख्तलिफ़ किस्म की लैंग्वेज जो है वो आप फोर्स का कॉन्सेप्ट पढ़ाते हुए इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि कंपेयर एंड कंट्रास्ट, किसके अंदर कि आप पुशेज़ और पुल्स के अंदर कंपेयर कर सकते हैं कि क्या सिमिलैरिटीज़ है, क्या कंट्रास्टिंग है। कॉज और इफ़ेक्ट को देख सकते हैं कि जब आप किसी बॉल को किक करते हैं तो कॉज क्या है और उसका इफ़ेक्ट क्या हमारे सामने आता है। तो ये साइंटिफिक लैंग्वेज है, ये टर्म्स हैं जिनको हम रीड अलाउड करके बच्चों से डिस्कस करके इनको इंट्रोड्यूस करवाते हैं। जब हम बच्चों से रीडिंग करवा रहे होते हैं या हम खुद उन्हें करके सुना रहे होते हैं तो हम साथ साथ उनसे ये भी डिस्कस करते जाते हैं और बच्चे समझते जाते हैं कि पावरफुल राइटिंग स्किल्स क्या होती हैं। जितनी राइटिंग पावरफुल होती है उतना ही पढ़ने में मज़ा आता है। हम बुक्स पढ़ते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं, डिस्कस करते हैं, वो एलिमेंट्स जो उस टेक्स्ट में जा रहे होते हैं हम बताते हैं कि इसके अंदर कौन सी वोकेबलरी यूज़ की गई है, क्यों इन वोकेबलरी को चूज़ किया गया है, बाकियों को क्यों नहीं चूज़ किया गया, स्पेसिफिक टर्म्स क्या हैं, ये डायलॉग कितने इंटरेस्टिंग तरीके से लिखने का स्टाइल क्या है, टेक्स्ट का स्ट्रक्चर क्या है, क्या आपकी ग्राफिकल कंपोनेंट है। बच्चे उसकी लिस्ट बना सकते हैं और फिर वो अपनी कहानी लिख सकते हैं by learning after reading with you.